जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की।
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की।
जय जय जय।
परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
की जय जय जय। परम
एक हजार आठ चौसठ मंडलीय श्री सिद्ध चक्र महामंडल विधान
विधान की जय जय जय। परम पूज्य महामना मुनिराज प्रमाण सागर जी महाराज की। पूज्य मुनिराज विराट सागर जी महाराज की।
एक भक्त भगवान के चरणों में निरंतर प्रार्थना कर रहा था, हे भगवान मुझे एक करोड़ की लॉटरी खुलवा दे। बार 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 एक ही बात दोहरा रहा था, भगवान मुझे एक करोड़ की लॉटरी खुलवा दे, एक करोड़ की लॉटरी खुलवा दे, एक करोड़ की लॉटरी खुलवा दे। काफ़ी देर गुहार लगाने के बाद भगवान प्रकट हुए। जैसे ही भगवान प्रकट हुए और उसने कहा, भगवान मुझे एक करोड़ की लॉटरी खुलवा दे, भगवान ने एक चाटा दिया, खींच के एक चाटा। सामने वाला घबरा गया, बोला भगवान क्या गलती हो गई? भगवान ने चाटा दिया और कहा, एक करोड़ की लॉटरी खुलवाने को मैं तैयार हूं, एक रुपया का टिकट तो दिखा। एक रुपये का टिकट हो तो एक करोड़ की लॉटरी खुले। लेकिन जो लोग टिकट लेना नहीं चाहते, लॉटरी खुलवाना चाहते हैं, उनको लप्पड़ मिलते हैं, लॉटरी नहीं मिलती। संत कहते हैं धर्म क्षेत्र में तुम्हें एक रुपया लगाना है, लॉटरी करोड़ों की खुलेगी। दुनियादारी में तो लॉटरी खुलना संदिग्ध है, खुल भी सकती किसी एक की खुलती है, पर धर्म क्षेत्र में हर किसी की खुलेगी। जरूरत है टिकट लेने की। आप सब लोगों ने टिकट खरीद ली है, तय मानना सबकी लॉटरी खुलने वाली है, सबकी लॉटरी खुलेगी। हाँ, ऐसा हो सकता है कि किसी की पहले खुल जाए, किसी की बाद में खुले, खुलेगी पक्की, समझ गए? तो अब लॉटरी खुलेगी, इसकी हमें कोई फिक्र नहीं करना है। मेरी लॉटरी जल्दी खुले इसकी जुगाड़ करनी है।
मेरी लॉटरी जल्दी खुले, इसकी जुगाड़ करनी है। और उस जुगाड़ के लिए क्या करना है? अपनी भाव विशुद्धि को उत्तरोत्तर बढ़ाना है। वस्तुतः हमारा मूल ध्येय सिद्धि की उपलब्धि का है, पर सिद्धि तक पहुँचने के लिए बड़ी लंबी प्रक्रिया के दौर से गुजरना पड़ता है। हर कोई के बस का बात की बस की बात नहीं है। आज हम सिद्धि की बात करें तो बात करना बड़ा सहज है, सिद्धि की उपलब्धि बहुत कठिन है। हमारे यहाँ दो प्रकार का मार्ग बताया, एक साधना का मार्ग और दूसरा आराधना का मार्ग। साधना का मार्ग बड़ा कठिन मार्ग है। दृढ़ इच्छा शक्ति और उच्च मनोबल के धनी लोग ही साधना के मार्ग में आगे बढ़ सकते हैं। हर किसी के वश की बात नहीं। ये ऐसे है जैसे अपने पांवों के बल पर एवरेस्ट की चढ़ाई चढ़ना, कदम कदम पर संभल संभल करके चलना पड़ता है, तब हम उस उपलब्धि के मुकाम तक पहुँच पाते हैं। लेकिन जिनके पास ऐसी व्यवस्था नहीं है उनके लिए आराधना का मार्ग है। आराधना का मार्ग, तुम खुद अपने बाहुओं के पा, पाँवों के बल न चढ़ पाओ, कोई बात नहीं, लिफ्ट पर सवार होकर के चढ़ जाओ। पैरों पैरों ऊपर चढ़ना कठिन होता है, लेकिन लिफ्ट के सहारे चढ़ना थोड़ा सरल हो जाता है। लिफ्ट खुद ऊपर चढ़ती है और जो उस पर सवार होता है उसे भी चढ़ा देती है। ये भक्ति, ये आराधना वो लिफ्ट है जो धीरे धीरे तुम्हारे चेतन स्तर को ऊपर उठाती है। लिफ्ट पर सवार होकर हम अपने अंतिम ध्येय तक पहुँच सकते हैं, पर एक बात का ध्यान रखना है, बीच में लाइट गोल नहीं होनी चाहिए। लिफ्ट पर सवार हो और लाइट गोल हो जाए तो क्या होता है? अध बीच में रहते हैं। और लिफ्ट पर चढ़ो भी, लेकिन जहाँ जाना है वो ध्येय न रहे तो गड़बड़ होता है।
एक बार ऐसा हुआ, एक दफ्तर के लोग काम के लिए आए, लाइट गोल हो गई। लाइट गोल हो गई, बीसवें माले पर ऑफिस था। लोगों ने सोचा भाई लाइट गोल है, लिफ्ट की व्यवस्था नहीं है, अब क्या करें। पता लगा सिस्टम खराब हो गया, उसको सुधारने में एक डेढ़ घंटे लग जाएंगे। सोचा भाई यहाँ रहने से क्या फ़ायदा, चलो हम लोग बात करते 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 ऊपर चढ़ते हैं। सब बात करते हुए ऊपर चढ़ना शुरू कर दिए। ऊपर चढ़ने गए, चलने लगे, चढ़ने लगे। बीच में चपरासी ने कहा सर हमें कुछ बोलना है। बोले तू बीच में मत बोल, उसे बोलने ही नहीं दे। फिर दो तीन मंजिल और चढ़ गए। बोले सर मुझे कुछ बोलना है। बोले तू कुछ मत बोल, चल चलते चल। जब पूरे बीस मंजिल चढ़ गए, ऊपर गए, ऑफिस के गेट के पास खड़े हुए, तो देखा इसकी चाबी नहीं है, ऑफिस की चाबी नहीं है। अब चपरासी की तरफ बोला तू क्या बोल रहा था? बोला सर यही तो बोल रहे थे कि चाबी तो आपकी गाड़ी में पड़ी है। बीस मंजिल ऊपर चढ़ गए, तब चाबी का ख्याल आ रहा है। कई बार तुम्हारे साथ भी ऐसा ही होता है। बड़ी भारी भरकम तैयारी लेकर के हम आगे बढ़ते हैं, पर हमारा मूल लक्ष्य ही हमारे हाथ से छिटक जाता है, दूर हो जाता है, और जो हमें पाना है हम उससे वंचित रह जाते हैं। आप सब आगे बढ़ रहे हैं, ऊपर की चढ़ाई चढ़ रहे हैं। आठ से सोलह और आज सोलह से बत्तीस विधान हो रहा है। सिद्ध चक्र महामंडल विधान, ये विधान आप लोग कर रहे हैं। इस विधान में कुल चार बातें हैं। पहला है सिद्ध, फिर चक्र, फिर महामंडल और फिर विधान। इन चारों को ठीक तरीके से समझने की जरूरत है, तब कहीं जाकर हमारा सिद्धों की श्रेणी में स्थान बनेगा। कल सवाल पूछा गया था कि यहाँ सिद्ध की बात कर रहे हैं, सिद्धाधिपति लिख रहे हैं, तो क्या अनेक प्रकार के सिद्ध होते हैं? हाँ, आ रहा है, क्रम से आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, वहीं आ रहा है ना। सिद्ध से लेकर विधान तक की बात पूरी करूंगा और आज चैप्टर पूरा हो जाएगा। सिद्ध अनेक होते हैं लौकिक कार्यों में, जो अपने आप में परिपूर्ण होता है उसे सिद्ध मानते हैं। लोक में अनेक लौकिक सिद्ध हैं, पर यहाँ हम उन सिद्धों की आराधना के लिए नहीं बैठे। किसी को भी सिद्ध पुरुष कह दिया जाता है, जिसका काम पूरा हो जाए उसको बोलते सिद्ध हो गया। चावल आप लोग बनाते कहते भात सींच गया, ये भी सिद्ध है। यानी लक्ष्य की पूर्ति का नाम सिद्धत्व है। भौतिक क्षेत्रों में, लौकिक जीवन में लोगों का लक्ष्य उथला होता है, लोग वहीं तक सीमित रहते हैं। पारमार्थिक क्षेत्र में जिस सिद्ध की बात की जा रही है वो उनकी है जो पूरी तरह कृतार्थ हो चुके हैं, जो कृत्य कृत्य हो गए हैं, जिनने स्वात्मा की उपलब्धि कर ली है। ऐसे सिद्ध भगवंतों का हम यहाँ आराधन कर रहे हैं। फिर उनके साथ है चक्र। चक्र यानी समूह, सिद्धों का समूह। वो अनंत है, एक दो नहीं, कितने हैं? अनंत। हम उन अनंत सिद्धों की आराधना करने के लिए यहाँ बैठे हैं। कैसे करके बैठे हैं? महामंडल, मंडल नहीं, महामंडल। मंडल की संरचना आप सबने की है। मंडल का अर्थ हमें बहुत अच्छे से समझना है। मंडल हमारी आराधना का आधार है। यहाँ सिद्ध चक्र यंत्र की स्थापना है, सिद्ध यंत्र की स्थापना है, सिद्ध मंडल की स्थापना है। मंडल का अर्थ बहुत कम लोग ठीक जानते हैं। मंडल का मतलब होता है दिव्य विभूतियों के आह्वान के लिए तैयार किया गया एक गुप्त रेखा चित्र। प्रायः मंडल वृत्ताकार होते हैं। वृत्ताकार मंडल होने का मतलब वो पूर्णता का प्रतीक होता है। 360 डिग्री उसमें आती है, जो परिपूर्णता का द्योतक है। हम सिद्धों का आराधन कर रहे हैं, इस मंडल की संरचना के साथ कर रहे हैं। जिस मंडल की आप आराधना कर रहे हैं वो कोई सामान्य मंडल नहीं है। आप ऊपरी तौर पर देखेंगे तो आपको लगेगा कुछ रेखाएँ खींची है, अलग-अलग रंग है, उनमें कुछ अक्षर अंकित हैं। ये ऊपर से देखने पर ऐसा दिखता है, लेकिन जब हम इनकी गहराई में जाकर देखते हैं तो ये अनंत शक्ति का पिंड है, उसका स्रोत है।
आप लोग रोज जब इस यंत्र का उद्धार करते हैं तो एक छंद से उसकी शुरुआत होती है। ऊर्ध्वाधोरयुतं सबिंदु सपरम ब्रह्मस्वरावेष्टितम् वर्गापूरित दिग्गताम्बुजदलम् तत्सन्धितत्वान्वितं सह पन अन्तः हतयुतं श्रृंकार संवेष्टितं देवायान्ति सबिंदु नक्शा दो। ऊर्ध्वाधोरयुतम सबिंदु सपरम। आप सब इस मंडल को देखिए। इस मंडल के बीच में एक मंत्र है, रम मंत्र, ररहम मंत्र बीच का। ये ररहम मंत्र जो दिख रहा है आपको, ये मंत्र असाधारण शक्ति वाला है। इसे अमोघ मंत्र के रूप में लिया गया है। इसमें वैसा है जिसके ऊपर और नीचे रेफ हो और जिसमें बिंदु हो, इसको हम बोलते हैं रहरम, रहरम, रहरम। ये माया बीज, शक्ति बीज, महाबीज के रूप में माना जाता है। इस मंत्र की बड़ी महिमा है। इस मंत्र के ध्यान का अकेले केवल इस मंत्र के ध्यान का बहुत बड़ा लाभ बताया है। और जब केवल ज्ञान कल्याणक होता है प्रतिष्ठा की विधि में, तो नाभि में इस मंत्र का न्यास होता है। ये एक प्रकार की प्रचंड शक्ति का संस्थापक है। सारी लौकिक और लोकोत्तर शक्तियां इसमें निवास करती है। इस मंत्र के साथ इस पूरे के पूरे चारों तरफ हम देखते हैं तो ब्रह्मस्वरावेष्टितम हम देख रहे हैं, चारों तरफ ब्रह्मस्वर से वेष्टित है। बीच में आप देखिए ये अ आ इ ई उ एच सोलह स्वर है, दिख रहा है आपको? ब्रह्म स्वर से वेष्टित, ये बीच के लाइन में ये सोलह स्वर है। और इसके चारों तरफ आठों दिशाओं में वर्गापूरित दिग्गताम्बुज दलम, आठ दिशाओं में कवर्ग से लेकर पवर्ग तक पांच वर्ग, फिर छठवीं दिशा में यरलव अंतस्थ, सातवीं दिशा में उष्मान। और ये पूरे के पूरे आपके उत्तर, आपके पूर्व दिशा से शुरू होगा।
हाँ, पूर्व सबसे पहले एक दिशा में बाहर जाकर के आकार से लेकर अह अह सोलह स्वर्ग है, स्वर है, और उसके बाद सात जगह ये पांच वर्ग उष्मा आ, आ, आपके अंतस्थ और उष्मान क ख ग घ ञ च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ण त थ ध ध न प फ ब भ म य र ल व श श स ह, ये पूरे वर्ण और अक्षर लिखे हैं। इसके ऊपर बीच में मंत्र है और अंतः पत्र तटेशु नाहत युतम, इनके पत्रों के तट में अनाहत यानी सब जगह ओम ह्रीम ओम ह्रीम का एक विशेष मंत्र लिखा है। ये अनाहत है। क्या है? एक ऐसी अव्यय शक्ति है जो किसी भी शक्तियों से आहत नहीं होती। और इसके ऊपर हिंकार संवेष्टितम, आखिरी में ह्रीम जिसे माया बीज कहा गया है, उससे ये तीन घेरे में घिरा हुआ है। ये तो हो गया अनाहत। और चारों तरफ ये हिंकार जो आप देख रहे तीन रेखाएं हैं, उन तीन रेखाओं से घिरा हुआ लास्ट में ह्रीम लिखा है, सबसे आखिरी में ह्रीम। ये हिंकार से संवेष्टित है। हिंकार माया बीज है, शक्ति बीज है, चौबीस तीर्थंकरों का बीज है। और ये सब मिलकर के बीच में इसमें नमोकार मंत्र है, रत्नत्रय की स्थापना है, और ये सम्यक दर्शन के साथ जुड़ा हुआ है। ये पूरा मंत्र इस सिद्ध चक्र में है। इसके कई गूढ़ अर्थ अंतर्निहित है। पहला अर्थ तो ये है कि अकार से लेकर हकार तक जितने भी मंत्र हैं वो इसी से संरक्षित हैं, इसी से उत्पन्न हुए। सर्व मंत्रों की रचना का आधार यह है। आप लोग बोलते हैं ना, कर्माष्टक विनिर्मुक्तम मोक्ष लक्ष्मी निकेतनम सिद्ध चक्र सद्बीजम सर्वतः प्रणिदद में है। ये नमोकार मंत्र की रचना भी इसमें समाहित है। सारे बीज और सारी शक्तियां इसमें समाहित है। और ये ऊपर तीन घेरा बना दिया गया, वो इस बात का द्योतक है कि अब इसके ऊपर संसार की कोई शक्ति हावी नहीं हो सकती। इस प्रकार से इसका ध्यान करने वाले को असाधारण लाभ की प्राप्ति होती है। तो ये अपने आप में अपना मंत्र है। ध्वनि के जितने भी उच्चारण स्थान हैं वो सब इसमें समाहित हैं। मंत्र का कोई चमत्कार नहीं होता, मंत्र से प्रस्फुटित जो ध्वनि होती है उसका चमत्कार होता है। बाकी तो अपने आप में अक्षर मात्र हैं, पर उन अक्षरों को अक्षर ब्रह्म के रूप में यहाँ स्थापित किया गया और उन्हीं की आराधना यहाँ पर संपन्न की जा रही है, इसलिए इसका प्रभाव अनंत गुना बना हुआ है। आप लोग सिद्ध चक्र मंडल विधान की आराधना तो नियमित करते हैं, लेकिन इस तरीके के आराधन का फल अनंत गुना समझना चाहिए। एक बात आप सबसे कहूँगा, जितने जितने लोग अपने मंडल में आराधन कर रहे हैं उनका पूरा ध्यान उस मंडल पर होना चाहिए। ये कैमरा गड़बड़ करता है, इसके कारण कई लोग इधर भाग आते हैं। तुम्हें पूरी आराधना वहाँ करनी है, एक एक मंत्र को तुम्हें अपने द्वारा वहाँ संपादित करना है। इसके बदौलत आप अपने जीवन को एक नई ऊंचाई दे पाओगे। अष्टानिका पर्व के अवसर पर जब हम इसका विधान करते हैं तो उसका प्रभाव और भी कई गुना बढ़ जाता है। हम ऐसी भाव भक्ति के साथ उत्तरोत्तर अपनी भावना को बढ़ाने की कोशिश करें और इस विधान को अपने जीवन के लिए एक बड़ी उपलब्धि के रूप में रखें। इस पर अभी और गहन चिंतन अपेक्षित है। ये मंत्र है, मंत्र शास्त्रों में इसके बारे में काफ़ी विश्लेषण किया गया है। उन्हें देख करके हम इसका लाभ लें तो ये हमारे जीवन के लिए बहुत कार्यकारी है। ऐसा कहा जाता है कि जो व्यक्ति आठ वर्ष तक ओम, जो व्यक्ति आठ वर्ष तक तीनों अष्टानिका में इस तरीके से सिद्ध चक्र की आराधना करता है, वो अति शीघ्र मुक्ति का अधिकारी बन जाता है। आठ वर्ष तक तीनों अष्टानिक में आप भावना भाव महाराज के सानिध्य में मिले तो ठीक, नहीं तो अपने मंदिर में वेदी में मांडला मांडो और कर लो। और उत्तम आठ दिन के उपवास पूर्वक, मध्यम शुरू अंत में उपवास, बीच में एकासन, जघन्य एकासन।
जितना नियम संयम के साथ आप कर सको। उत्तम विधि 8 वर्ष की, मध्यम विधि 3 वर्ष की और जघन्य विधि 1 वर्ष के 3 विधान की है। तो 1 वर्ष की 3 विधान में इस बार तो 2 हो गए, अब तीसरा आषाढ़ में हम लोगों का निश्चित नहीं रहता। अब पता नहीं इस बार किसी आप लोगों को भाग्य से होना हो तो हो जाए, क्योंकि आषाढ़ का चातुर्मास के निकट का समय रहता है। लेकिन हम लोगों के तो बिहार का, हाँ, ये भविष्यवाणी कर रहे हैं कि बावनगजा में ही होगा। अगर ये इनकी भविष्यवाणी सही होगी तो हो जाएगा, अगर होगा समय पर पहुँच जाएँगे तो हो सकता है, लेकिन इसका लाभ सबको लेना चाहिए। यहाँ जो मंत्राराधन हो रहे हैं, मंत्र की शक्तियों का यहाँ समारोपण हो रहा है, बड़ा प्रभावशाली है। हर मंडल में कलश रखे हैं, ये बड़े महिमादायी कलश हैं, घर के लिए मांगलिक है। अष्टमंगल द्रव्य मंडलों में रखा जाता है। मैंने ये कहा कि अष्टमंगल आप घर में रख सकते हैं, वो आपके घर के मांगलिक का कारण बनेगा। आप चाहते हैं कि हमारे घर में नकारात्मक शक्तियाँ हावी ना हो, तो ऐसी मांगलिक वस्तुएँ अपने घरों में रखना चाहिए। बहुत लोग जाप कर रहे हैं, जाप में लौंग रख रहे हैं, वो लौंग आपके लिए चमत्कारी लौंग है, आप उपयोग कर सकते हैं। मंत्रित लौंग का उपयोग करना समझ में आता है, निवेदित लौंग का उपयोग करना ठीक बात नहीं। तो इस विधान का पूरी तरह से आप सब उपयोग करें। समय हो रहा है, इसलिए अधिक विस्तार न देते हुए अपनी भाव विशुद्धि को बढ़ाएँ। कल मैंने कहा था कि मंडल के कलश सब अपने अपने घर ले जाना। मंडल वाले को एक एक कलश तो कमेटी गिफ्ट करेगी, लेकिन आप यहाँ से विधान करके जाओ तो किसी को कुछ दो तो लो तुम्हारे घर में मंगल का प्रतीक हम कलश सौंप रहे हैं, ये अपने तरफ से दो। ये एक दूसरे के लिए बहुत अच्छा होगा। हालाँकि इस कलश का मुझे पता है, आज लोगों को मालूम पड़ा है, एक दो दिन में फुल हो जाएँगे। अभी भी प-, मेरे पास खबर आई थी परसों कि हम रतलाम में नाम लिखाए, हमें अभी तक कलश नहीं मिला, इस बार मिल जाएगा क्या? हमने कहा इस बार इनका पहले नंबर में लिखवा दो। तो आप सब ऐसे कार्यों का लाभ लें। मूल उद्देश्य हमें अपनी आत्मा की विशुद्धि का रखना चाहिए। जीवन को उसी क्रम से आगे बढ़ाएँगे तो हम अपने जीवन को लाभान्वित कर पाएँगे। जय बोलो परम पूज्य आचार्य गुरु श्री विद्यासागर।